सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं लड्डू गोपाल की एक satya ghatna, जिसको सुनकर आपके दिल में भी लड्डू गोपाल के प्रति श्रद्धा भक्ति भाव और बढ़ जाएगा। तो ये जो satya ghatna है ये है वृंदावन के पास एक गांव की। वहाँ पे एक हस्बैंड वाइफ रहते हैं दोनों मतलब परिवार में, और उनके बहुत सालों के इंतज़ार के बाद भी बच्चे नहीं होते हैं, संतान सुख की प्राप्ति नहीं होती है उनको। वो बड़े दुख दुखी होते हैं इस बात से कि उनको कोई संतान नहीं है। तो क्या होता है कि एक बार उनके घर में जो भिक्षुक होते हैं ना, वो आते हैं, एक बाबा आए हुए थे। तो वो उनसे पूछती हैं कि बाबा हमारे घर में कोई संतान नहीं है और है तो क्या नहीं होगी। मतलब जिसके बच्चे नहीं होते ना, जो जिस चीज़ से दुखी होता है तो उनको ऐसा लगता है कि हम किससे क्या ऐसा पूछ लें, कौन ऐसे क्या कर दे, कौन ऐसे क्या कह दे कि हमको उस चीज़ की प्राप्ति हो जाए या वो सुख मिल जाए हमको। तो इसी मतलब इच्छा से और तो वो बाबा से, वो जो मांगने वाले साधु होते हैं ना, उनसे वो पूछती हैं। तो वो साधु बाबा कहते हैं कि अगर आपको बच्चे नहीं हो रहे हैं कोई बात नहीं, आप तो आप क्यों यहाँ वहाँ सोच रही हैं, दुनिया के नातों में फंस रही हैं, आप कन्हैया जी को ले आओ, आप लड्डू गोपाल को ले आओ, वृंदावन आपके यहाँ से इतना पास में है, जो जो कोई भी लड्डू गोपाल को अपना मतलब बच्चे के रूप में मानता है, हो सकता है लड्डू गोपाल की कृपा से आपको संतान सुख की प्राप्ति हो जाए, ऐसे कहती हैं। तो वो बड़ी खुश हो जाती हैं, वो जो रहती हैं वो मैया, और वो फिर शाम को अपने हस्बैंड से बताते हैं कि आज एक साधु बाबा आए थे, उनसे मैंने ऐसे पूछा तो वो ऐसे बोले। तो उनके हस्बैंड को भी लगता है कि सही बात है, हम दुनिया के उसमें क्यों पड़ रहे हैं, हम अगर हम भगवान को ही अपना बेटा मान लें, अपने लड्डू गोपाल को ही अपने बेटे जैसे मान लें। और अब तो वो कहते हैं, उनके हस्बैंड कहते हैं कि चलो कुछ दिन के बाद चलते हैं, तो वहाँ से वृंदावन से अपन एक लड्डू गोपाल ले आते हैं। तो कुछ दिन के बाद इनका संयोग बनता है और ये वृंदावन जाते हैं। वृंदावन जाके वहाँ से बहुत प्यारे से सुंदर से लड्डू गोपाल को लेके आते हैं और पहले लेते हैं और फिर बांके बिहारी मंदिर में बांके बिहारी के दर्शन कराते हैं, आशीर्वाद लेते हैं और ले आते हैं अब घर में। अब घर में क्या होता है कि वो दिन रात हस्बैंड वाइफ जो होते हैं वो भगवान की भक्ति में लग जाते हैं और वो लड्डू गोपाल को अपने पुत्र की भांति, जैसे वो साधु बाबा ने बताया था, वैसे ही और उनके भाव भी वही रहता है कि उनको मतलब उनको लेके आती हैं, उनको बहुत अच्छे से उनकी प्राण प्रतिष्ठा करवाती हैं और अपने घर में एक बालक के रूप में रखती हैं और उसका नाम रखती हैं माधव। तो बात बात में उनके हस्बैंड बाहर से कहीं आए, माधव माधव, उनकी मैया जो थी वो माधव मतलब पूरा दिन उनका जो था माधव में ही बीतता था। माधव को खाना खिलाना है, माधव को पानी पिलाना है, माधव को भोग लगाना, मतलब पूरे टाइम घूम फिर के उनका माधव के लिए कहीं बाहर जाती कुछ ना कुछ माधव के लिए ज़रूर लेके आती। ऐसा लगता कि जैसे वो उनका मतलब छोटा बच्चा ही हो, मतलब उनके अंदर वो भाव आने लगे थे। कहीं जाती एक बार पीछे मुड़ के देखती, फिर वो अपने हस्बैंड से कहती यार माधव का भी मन हो रहा है जाने का, चलो माधव को भी ले चलते हैं। कहीं भी घूमने जाती माधव को साथ में लेके जाती। वो पूरा भाव उनका माधव के प्रति मतलब एक बच्चे के प्रति हो गया था। वो जो मैया थी और वो थे उनके हस्बैंड थे। अब क्या होता है कि समय बीतता जाता है और चार साल हो जाते हैं माधव को लाए हुए और माधव को रहते हुए चार साल हो जाते हैं लड्डू गोपाल को। और लड्डू गोपाल की कृपा से उनको संतान की एक प्राप्ति होती है। लड्डू गोपाल के जैसे ही एक प्यारा सा उनको बेटा मिलता है। अब भाई जिसके घर में साक्षात लड्डू गोपाल हो, उनकी इतनी सेवा हो रही हो, उनकी इतनी पूजा पाठ हो रही हो, तो वो कृपा नहीं करेंगे तो कौन करेंगे। जब हम हार जाते, दुनिया वालों से मांगते हैं, सबके पास जाते हैं, यहाँ जाते हैं, वहाँ जाते हैं, किसी के पास आप मत जाओ। जिसको भी संतान सुख चाहिए है वो सिर्फ लड्डू गोपाल की सेवा करें। ये बहुत ऐसे अनुभव हुए हैं कि जो कि लड्डू गोपाल की सेवा करते हैं और उनको बहुत सालों के बाद, बहुत सालों तक वो यहाँ वहाँ भटकते रहते हैं, नहीं होता। लेकिन जैसे जब से वो लड्डू गोपाल की सेवा में लग जाते हैं और कुछ सालों में ही उनको लड्डू गोपाल की कृपा हो जाती है। ऐसा ही उनके साथ हुआ। अब क्या होता है कि जब वो उनका बेटा हो जाता है माधव, माधव तो लड्डू गोपाल हैं और इनका नाम वो जो इनका बेटा होता है उनका नाम वो वो रखते हैं, कान्हा रख देते हैं। तो माधव और कान्हा दोनों हो जाते हैं, दोनों कन्हैया जी के नाम हैं। तो ऐसे माधव कान्हा माधव कान्हा ऐसे होता रहता है। अब जब कान्हा थोड़ी सा बड़ा होता है तो इनकी जो मैया है वो कहती हैं कि अब कान्हा बड़ा हो रहा है, उसका एडमिशन करा दें स्कूल में। अब क्या होता है कि कान्हा को, अब कान्हा जैसे जैसे बड़ा होता है और ये मैया का जो ध्यान है अब वो माधव से हट के अब वो कान्हा में ज़्यादा वो हो जाता है। उसको खिलाना पिलाना पढ़ाना लिखाना ये सब चीज़ कान्हा और उसका कान्हा का एडमिशन भी करा देती हैं।
अब तो एक दिन ऐसे विचित्र घटना घटती है कि उन्होंने कभी सोचा ही नहीं था। देखो क्या होता है इंसानों के साथ, अपन सबके साथ, कि जब तक अपने जीवन में किसी चीज़ की कमी रहती है ना, तब तक हम उस चीज़ के लिए मतलब बेचैन रहते हैं कि यह हो जाए हो जाए हो जाए, और जब वो चीज़ हो गई तो हम देने वाले को भूल जाते हैं। जब तक उन्होंने बहुत अच्छे से पूजा की, पाठ की, सब कुछ किए, जब तक कान्हा नहीं आया था। और जैसे ही कान्हा आया, इनका जो ध्यान है वो थोड़ी सा इनके माधव के प्रति, लड्डू गोपाल के प्रति थोड़ी कम हो जाता है, हट जाता है और कान्हा में ज़्यादा लग जाता है, मतलब उनके बेटे में। अब उनका एडमिशन करा देती हैं, उस दिन जाती हैं एक दिन, और दोनों जाते हैं, मैया और उनके हस्बैंड दोनों जाते हैं और कान्हा को लेके जाते हैं, उसका एडमिशन कराते हैं। अब क्या होता है, उस दिन रात में ये दोनों कान्हा को लेके अपने बिस्तर में सो जाते हैं, माधव को भी सुला देते हैं। ऐसा नहीं है कि माधव को मानते नहीं थे, ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल छोड़ दिए थे, करते थे, लेकिन जब से कान्हा थोड़ी सा बड़ा हुआ था, उसकी पढ़ाई लिखाई का वो करने लगे थे, तब से थोड़ी सा ध्यान उनका हटने लगा था। अब क्या था, वो भले भूल जाए लेकिन हमारे लड्डू गोपाल थोड़ी भूल सकते हैं, उनका तो वही प्रेम है जो प्रेम था। अब वो एक दिन जैसे ये हस्बैंड वाइफ दोनों सोते हैं, इनको रूठे हुए इनके लड्डू गोपाल माधव ऐसे अपने आ, मतलब इनको सपने में दिखते हैं कि इनका जो माधव है वो रूठा हुआ है। और जब रूठा हुआ है तो उसके जो हस्बैंड है और वो है, वो पूछती हैं कि कि क्या हुआ माधव, क्या हो गया, गुस्सा क्यों हो, ऐसे करके वो दूसरी तरफ जब वो कहते हैं गुस्सा क्यों हो, तो उनको ऐसे रूठ के कहते हैं मुझे बात नहीं करनी। तो वो कहते हैं क्यों बात क्यों नहीं करनी, तुम गुस्सा क्यों हो? तो वो कहते हैं, माधव कहते हैं कि मैया तुम मुझे भूलती जा रही हो। तो वो कहती हैं नहीं माधव, मैं तुमको क्यों भूलूंगी बेटा, मैं तुम भी तो मेरे माधव ही हो, पहले जैसे पहले थे वैसे अब हो। बोले नहीं मैया, अब तुम तुम दोनों का प्यार मेरे से कम होता जा रहा है। तो वो कहते हैं क्यों, तुमको ऐसे क्यों लगा कि तुम हमारा प्रेम तुमसे कम होता जा रहा है? तो वो बोले नहीं होता जा रहा है। तो फिर बाद में वो कहते हैं कि अगर बताओ, अगर तुम मुझे अपना बेटा मानती, तुमने कान्हा को अपना बेटा मान लिया लेकिन तुमने मुझे अपना बेटा नहीं माना। तो वो कहती हैं, वो जो मैया है वो बड़ी दुखी हो जाती हैं। तो वो पूछती हैं कि कान्हा माधव, तुम्हें ऐसा क्यों लगा कि मैं तुमको अपनी मैया मतलब तुमको अपना बेटा नहीं मानती हूँ और कान्हा को अपना बेटा मानती हूँ? तो वो जो माधव थे वो कहते हैं कि मैया और इनको बाबा मतलब उनके जो हस्बैंड थे, तो उनको कहते हैं कि अगर आप मुझे अपना बेटा मानते तो कल तुमने कान्हा का एडमिशन कराया ना, मेरा एडमिशन कराया।
मतलब तुमने मुझे अपना बेटा नहीं माना। और ऐसे करके बहुत दुखी हो जाते, जैसे एक छोटा बच्चा रूठता है वैसे ही रूठ के पलट के मुंह ऐसे करके बैठ जाते। ये पूरा सीन, पूरा सपना उन मैया और बाबा को एक साथ दिखता है। मतलब कोई ये झूठ वाली बात नहीं है कि कोई अफवाह है या कि कुछ है, बिल्कुल सेम सपना। और जब ऐसे वो करती हैं तो वो एकदम से दोनों उठ जाती हैं और बोलते हैं अरे ये क्या है। और उनको बिल्कुल ये चीज़ें फील होती हैं कि हाँ ये बात तो सही है कि जब हम माधव को अपना बेटा मान रहे हैं, पूरा उसका वैसे ही कर रहे हैं जैसे हम कान्हा का करते हैं, तो हमने ऐसे मतलब हमारे मन में ऐसे गलती कैसे हो गई। मतलब एक पल के लिए तो हमने उनको मूर्ति ही मान लिया ना कि ये कान्हा, ये माधव है, मतलब ये लड्डू गोपाल है और ये मंदिर में ही रहते हैं। और उन्होंने पूरा याद दिला दिया कि मैं तो हूँ, लेकिन मैं अगर आप मुझे अपना बेटा मान रहे हो तो वैसे मेरा मुझे मानो तो, अगर आपने कान्हा का एडमिशन कराया है तो मेरा क्यों नहीं कराया। फिर क्या होता है कि सुबह जब वो उठती हैं और अपने माधव के पास जाती हैं और माधव से हाथ जोड़ के कहती हैं कि माधव हमें माफ़ कर दो, हमने सच में मतलब थोड़ी देर के लिए तो हमें लगा ही एक पल के लिए कि तुम तुम्हारा एडमिशन कैसे आई, ये तो हमारे मन में ख्याल भी नहीं आया कि कान्हा का तो हम करा रहे हैं लेकिन तुम्हारा कैसे कराएं। तो तुमने जो हमारी आंखें खोल दी, हमें जो बताया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और है तो फिर बाद में क्या होता है कि दूसरे दिन सुबह ही वो दोनों हस्बैंड वाइफ जाते हैं और जिस स्कूल में कान्हा का एडमिशन कराए थे वहाँ पे इनको भी, माधव को भी लेके जाते हैं बढ़िया सुंदर से तैयार करके। लेकिन क्या था कि वो तो मान रहे थे उनको माधव को अपना बेटा ही, लेकिन स्कूल वाले मानते कभी नहीं मानेंगे, वो तो मूर्ति ही मानेंगे। जब उनको एडमिशन कराने के लिए ले जाते हैं स्कूल में तो वहाँ की जो इंचार्ज होती है, जो वहाँ के एडमिशन करती हैं, तो वो मना कर देती हैं, बोले कि ये क्या कह रही हैं आप, ये तो मतलब ऐसा कभी हुआ ही नहीं है और ऐसा कभी होगा भी नहीं, कोई लड्डू गोपाल का एडमिशन करा तो और ये पढ़ेंगे क्या, आप मजाक क्या कर रही हैं, दुनिया हंसेगी, बच्चे हंसेंगे। तो वो बहुत रिक्वेस्ट करती हैं उनसे कि प्लीज़ इसका एडमिशन करवा कर लीजिए आप। और फिर सपने वाली बात बताती हैं, फिर वो बहुत समझाती हैं उनको कि देखिए हम अपने माधव को ये नहीं सोचते हैं कि ये मूर्ति है, और हमने एक पल के लिए सोचा भी होगा तो उसने हमें आ, मतलब आईना दिखा दिया, उसने हमें बता दिया कि माँ मैं भी आपका बेटा हूँ। मतलब हमारा भाव देखिए और उसका भाव देखिए, अगर उसका भाव नहीं होता हमारे प्रति तो हम दोनों को सेम ही सपना क्यों आया, एक साथ ही क्यों आया, हम दोनों एक साथ ही उठ के बैठे और उससे फिर माफ़ी। तो ऐसे मत करिए आप, अगर हमारे कान्हा का एडमिशन किए हैं तो आप प्लीज़ इसका भी एडमिशन कर लीजिए हमारे माधव का। ऐसे बहुत रिक्वेस्ट करती हैं, फिर वो नहीं मानती, बोलती हैं आपको प्रिंसिपल मैम से बात करनी पड़ेगी। तो फिर वो वहाँ पे जाती हैं और वहाँ से वो जो प्रिंसिपल मैम थी वो भी बहुत धार्मिक थी, वो भी भगवान की दया से ये सब कुछ लड्डू गोपाल की कृपा ही हो रही थी। जब वो वहाँ पे जाती हैं तो बताती हैं सब कुछ, तो वो जो प्रिंसिपल होती है वो बहुत ही अच्छी होती है, वो समझ समझ पाती है उनके भाव को कि हाँ हो सकता है, क्योंकि वो भी धार्मिक थी और वो भी लड्डू गोपाल को मानती थी, बांके बिहारी को मानती थी। तो वो कह देती हैं कि ठीक है आप ले आया करिए, एडमि एडमिशन करवा लीजिए। फिर उसका जो माधव होते हैं, लड्डू गोपाल होते हैं, उनका एडमिशन कराती हैं वो, और फिर उनका एडमिशन होता है, फिर घर ले जाते हो। फिर जैसे कान्हा के लिए यूनिफॉर्म, बैग, बुक सब कुछ आया, वैसे ही माधव के लिए। और आज भी वृंदावन के पास एक गांव है, वहाँ पे आज भी माधव का एडमिशन मतलब वो लिखा हुआ है नाम वहाँ पे, और माधव स्कूल जाता था। अब तो कान्हा बड़ा हो गया है और स्कूल तक ही, ऐसे नहीं कि बड़े कॉलेज में भी उसका एडमिशन हुआ, ऐसे नहीं, लेकिन माधव का स्कूल में एडमिशन हुआ था और आज भी वो स्कूल माधव के नाम से ही बहुत फेमस है। लोग आते थे उसको देखने के लिए। और ये जो माधव है ना, अब ये जो मैया और बाबा थे वो अब तो बूढ़े हो गए हैं, और जो कान्हा है वो उसकी बहुत अच्छी जॉब लग गई है, बहुत अच्छा हो गया है वो। तो ऐसे थी ये लड्डू गोपाल की कहानी, सत्य घटना। तो अगर हम हम भी लड्डू गोपाल को एक बच्चे के रूप में मानते हैं ना, तो उनका भी भाव हमारे प्रति वही हो जाता है। हम भूल जाएं लेकिन वो कभी नहीं भूलते, वो अपनी अनुभूति करा ही देते हैं, जैसे कि इनके साथ कराए। तो आप कभी भी लड्डू गोपाल को एक मूर्ति मान के पूजा मत करिए, एक रिश्ता बनाइए उनके साथ, तो वो भी ज़रूर आपसे रिश्ता निभाते हैं। तो ऐसी थी ये सच्ची कहानी। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट सत्य घटना के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए। राधे राधे।